नमस्कार, आप सभी का स्वागत है भाग्यम में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 23 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि पंचमी है और आज का वार है शुक्रवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो मघा नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात रहेगा। योग वज्र है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ नहीं है। विशेष करके आज कोई खरीदारी नहीं करनी चाहिए। कोई भी बड़ी महंगी खरीदारी करते हैं तो उसमें कोई ना कोई नुकसान जरूर होता है। करण बालव है शाम सात बज के पचपन मिनट तक, आगे कौलव करण रहेगा। सूर्योदय का समय सुबह पांच बज के चौबीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। aaj ka rahu kaal सुबह साढ़े दस बजे से लेकर दोपहर बारह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं होते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के पचपन मिनट से दोपहर बारह बज के इक्यावन मिनट के बीच में। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं सुबह आठ बज के ग्यारह मिनट, फिर सुबह नौ बज के सात मिनट, फिर दोपहर बारह बज के इक्यावन मिनट और एक बज के छियालीस मिनट। इनको टाल देंगे तो आज के दिन का सदुपयोग आप अच्छे से कर पाएंगे। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें और अगर आज नहीं जा सकते, कल पे जा सकते तो कल कीजिए यात्रा। लेकिन अगर आज ही जाना जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है आज की, तो उसका छोटा सा परिहार कीजिए। परिहार बहुत ही सरल है। पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़े से जौ या राई के दाने खाइए, पांच कदम पीछे चलिए और भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट से प्रार्थना कीजिए कि मेरे हृदय में बैठकर मेरे साथ इस यात्रा पे चलिए। ऐसा करेंगे तो दिशाशूल आपको परेशान नहीं करेगा, यात्रा बहुत ही शुभ और योग कारक हो जाएगी। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह साढ़े सात बजे से लेकर सुबह साढ़े दस बजे तक, फिर दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट से दोपहर दो बजे तक, फिर शाम पांच बज के चालीस मिनट से सात बज के बीस मिनट तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ और योग कारक है, तो इसमें अच्छे अच्छे एफर्ट्स करेंगे तो इस दिन का ज्यादा अच्छा सदुपयोग होगा। आज की चंद्र राशि दर्शकों सिंह है, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले आज कठोर लेकिन सटीक निर्णय लेते हुए दिखेंगे। वृष राशि वाले घर में हो रही अशांति से दिखेंगे परेशान। मिथुन राशि वाले किसी बहुत ही प्रभावशाली व्यक्ति से मित्रता कर सकते हैं। और कर्क राशि वाले प्रयास करें कि आज आपकी वाणी से किसी को ठेस ना लगे। ऐसे ही सिंह राशि वाले आत्मविश्वास से रहेंगे लबरेज और कन्या राशि वाले किसी बड़ी योजना के नाम पर ठगी का शिकार हो सकते हैं। तुला राशि वाले आज सरकारी कार्यों से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वृश्चिक राशि वाले अपने कैरियर में पाएंगे स्थायित्व। धनु राशि वाले यश प्राप्त करते दिखेंगे, प्रसिद्धि के अवसर मिल रहे हैं। मकर राशि वाले ध्यान रखें कि आज किसी से विवाद संभव है और दर्द से संबंधित कोई समस्या यानी शरीर में कहीं दर्द हो सकता है। कुंभ राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन में संतुलन बनाए रखने में असफल हो सकते हैं और मीन राशि वाले किसी कानूनी पचड़े में फंस सकते हैं, तो सावधानी रखें कि आज ऐसी कोई स्थिति ना बने।
अब करते हैं बात आज के दिन की ज्ञान चर्चा पर, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, निंदा और परदोष दर्शन की आदत ये बहुत बड़ा पाप हुआ करता है, जिससे हमारा कभी भी कल्याण संभव ही नहीं है। क्योंकि हम जिस भी नाम, वस्तु, गुण का अधिक चिंतन करते हैं, फोकस करते हैं, अपना चित्त उस पर आरोपित करते हैं, आगे चलकर वो हमें मिलती ही मिलती है। इसे ही आजकल लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहा जाता है। तो ऐसे में दोष दृष्टि रखने वाले लोगों में भी वो दोष आएगा ही आएगा, जिसकी वो बार-बार बातें करते हैं, चिंतन करते हैं, जिस पे वो फोकस करते हैं। निर्मल और गुणी वही है जिसे दोष दृष्टि से मुक्ति मिल गई। जैसे कि एक कथा है कि युधिष्ठिर और दुर्योधन को भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि आप एक बुरा एक अच्छा व्यक्ति हस्तिनापुर में खोजिए। युधिष्ठिर को बुरा व्यक्ति नहीं मिला और दुर्योधन को कोई भी अच्छा व्यक्ति नहीं मिला। माने जो जैसा होता है उसको वैसा ही सब दिखने लगता है, संसार उसको वैसा ही दिखता है जैसा वो भीतर से होता है। इस पर कबीरदास जी ने कहा भी है कि बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई, जो मन खोजा आपना, मुझसे बुरा न कोई। तो महत्वपूर्ण यह है कि हमारे अंदर से दोष दृष्टि समाप्त हो जाए, हम गुण देखना, गुण खोजना शुरू करें। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं, जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को जीवन में पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप सभी लोग आज कबूतरों को सवा पांच किलो ज्वार और मूंग मिक्स किया हुआ हो, इतने वजन का सवा पांच किलो का ये खिलाएं। और शाम के वक्त गणेश जी के मंदिर जाएं, वहां एक पाठ गणेश सहस्त्र नाम का करें। वापसी में किसी भी विमंदित बच्चों के आश्रम में आज आप मिठाई बंटवा दें, तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुकून से और ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। ऐसे ही दर्शकों, जब आप शत्रु के कुचक्रों में फंस चुके हो या ग्रह पीड़ा से इस हद तक दग्ध हो चुके हो कि बचने का मार्ग ना दिख रहा हो, या फिर आपको कोई जीर्ण रोग घेर के रखा हो, या फिर भीषण कानूनी पचड़े में आप फंस चुके हो, तो ऐसी किसी भी स्थिति में भगवान श्री कृष्ण के उस स्वरूप का ध्यान करें जिसमें वो महारानी द्रौपदी को अनंत वस्त्र देकर उनकी लाज बचा रहे हैं। ऐसे स्वरूप का ध्यान अपने मस्तिष्क में, अपने चित्त में बनाएं जिसमें वो गज की पुकार से, यानी हाथी की पुकार से वैकुंठ से उठकर चले आ रहे हैं और आर्त भावना से अपनी पीड़ा श्री हरि श्री कृष्ण परमात्मा को कह दें। और फिर इस बहुत ही विशिष्ट स्तुति को नित्य कम से कम तीन माला और अधिक अपनी क्षमता के अनुसार करते रहें। गुरु गणेश स्मरण करें, यानी सबसे पहले गुरु का स्मरण करें, फिर गणेश जी का, और फिर भगवान श्री कृष्ण का पंचोपचार से पूजन करें और फिर ये विशेष स्तुति का पाठ करें। स्तुति इस प्रकार है।
चंद्रो रवि शिव शूली चक्री चेव गदाधरे श्रीकर्ता श्रीपति श्रीदे श्रीदेवो देवकी सुतय श्रीपति पुंडरीकाक्षे पद्मनाभो जगतपति वासुदेवो अप्रमेयात्मा केशवो गरुड़ ध्वजय। इस प्रकार से इस स्तुति का आपको नित्य अपनी जितनी क्षमता है उस क्षमता के अनुसार ज़्यादा से ज़्यादा पाठ करना है, जप करना है। दर्शकों, कुछ ही दिनों के इस पूजन से भीषण से भीषण समस्या से आप ऐसे बाहर आ जाएंगे जैसे सूर्य के उदित होने पर प्रकाश अंधकार का नाश कर देता है। आप कीजिए, चमत्कार खुद देखिए। ऐसे दर्शकों, यदि घर में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी बनी रहती हो, आपसी झगड़े या तो बहुत ज़्यादा होने लगे हैं या फिर सभी काम आपके बस बनते बनते बिगड़ जाते हैं, मतलब 90 99 पे पहुंच के कार्य एकदम से बंद हो जाते हैं, तो ऐसी किसी भी स्थिति में अगर आप फंसे हैं तो एक छोटा सा उपाय आपको बहुत बड़ी राहत दे सकता है। इसके लिए आपको ऐसे हनुमान मंदिर जाना है जिसमें पीपल का वृक्ष हो। मंदिर में जाकर पीपल की जड़ों में कच्चा दूध और गंगा जल अर्पित करें और वहां प्रणाम करें और चार छोटी छोटी टहनियां उस वृक्ष से तोड़ लें और फिर इन्हें हनुमान जी के सामने रखकर इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की 11 माला जाप वहीं मंदिर में बैठ के करें। मंत्र बहुत ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: ओम अंजनी गर्भ संभूतम कपिंद्र सचिवोत्तम रामप्रिय नमस्तुभ्यम हनुमन रक्ष रक्ष सर्वदा। मंत्र फिर से समझते हैं। ओम अंजनी गर्भ संभूतम कपिंद्र सचिवोत्तम रामप्रिय नमस्तुभ्यम हनुमन रक्ष रक्ष सर्वदा। फिर उन चारों टहनियों को घर लाकर अलग अलग लाल वस्त्रों में लपेटें और अपने घर के चारों कोनों में लटका दें और फिर नित्य घर में एक माला इस मंत्र का जाप धूप जलाकर करते रहें। आपके घर में कभी कोई नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाएगी और बहुत ही पॉजिटिव माहौल रहेगा, बहुत ही एक पावरफुल माहौल रहेगा और आपको ईश्वरीय अनुकंपा का एहसास बना रहेगा। आप कीजिए, बहुत चमत्कारी उपाय। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक गीता जी की भीलवाड़ा से। 12 नवंबर 1981 का इनका जन्म है, रात्रि नौ बज के छत्तीस मिनट भीलवाड़ा। प्रश्न किया है, हेल्थ इश्यूज का कारण और निवारण बताइए। देखिए गीता जी, आपको पेट संबंधित या यूटेरस संबंधित पीड़ा है। क्यों? क्योंकि पंचम भाव में सूर्य स्थित है और छठे भाव में शनि और राहु की दृष्टि एकदम साफ साफ है। तो ऐसी स्थिति में बहुत ही आराम से दिख रहा है आपकी जन्म पत्रिका में पेट और पेट के निचले हिस्से में इससे संबंधित आपको पीड़ा का योग बनता है और ऑपरेशन भी करवाना पड़ सकता है। तो ऐसे में आप शनि और राहु का उपाय कीजिए, साथ ही सूर्य शांति भी करवाइए, यानी इन तीनों का जाप करवा लीजिए। वर्तमान दशा भी आपके सप्तमेश गुरु की चल रही है, तो ऐसे में सेहत में सुधार नहीं होने दे रही। तो आप इन ग्रह जाप के अलावा नित्य राम रक्षा स्तोत्र का पाठ अधिक से अधिक संख्या में कीजिए, क्योंकि जब पीड़ा अधिक हो तो ग्रह जाप के अतिरिक्त ईश्वर कृपा भी आपके साथ होनी चाहिए। तो राम रक्षा स्तोत्र पर ज्यादा फोकस कीजिएगा, जल्दी जल्दी आपकी सेहत में सुधार आ जाएगा। आज की दूसरी पत्रिका है कमलेश जी की डूंगरपुर से। 9 मार्च 1977 का इनका जन्म है, शाम पांच बज के बत्तीस मिनट डूंगरपुर। और प्रश्न किया कमलेश जी ने कि प्रमोशन कब तक मिलेगा।
देखिए कमलेश जी, वर्तमान गोचर और आपकी जन्म पत्रिका की महादशा अंतरदशा का अध्ययन बता रहा है कि अभी निकट समय में आपके प्रमोशन के कोई भी योग नहीं बन रहे। तो आपके प्रमोशन हो सकता है कि मार्च 2024 से दिसंबर 2024 के बीच में हो जाए। आप उपायों की दृष्टि से नित्य हनुमान चालीसा के दो पाठ इस चौपाई का संपुट लगा के कीजिए। संपुट है तुमरो मंत्र विभीषण माना लंकेश्वर भय सब जग जाना। इसका संपुट लगाइए, दो पार्ट हनुमान चालीसा करते रहिए तो आपके प्रमोशन में अड़चन नहीं आएगी और श्योरिटी के साथ सटीक जैसा आप चाहते हैं वैसा आपका प्रमोशन हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सटीक विधि सही समय पर करके पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया उसे अपने जीवन में उतारेंगे, जीवन को सुखी समृद्ध ईश्वर में बनाएंगे और एक आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में और भाग्यम के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं और जानते हैं कि आज के दिन को हम और भी खूबसूरत कैसे बना सकते हैं। और जो गाइडेंस हम लेते हैं वो 1 से लेकर 9 moolank तक की होती है। कौन सी रीडिंग है आपकी या कौन सा है आपका moolank? यदि आप हमारे कार्यक्रम को आपने नया ज्वाइन किया है, आप नहीं जानते हैं, तो एक उदाहरण देकर आपको समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 11 यानी कि 11, तो 1 और 1 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 2, तो नंबर 2 होगा आपका moolank. और आज की तारीख है 23 जून 2023 और आज की जो तारीख है 23, 2 और 3 को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 5। तो नंबर 5 आज की तारीख का विशेष moolank है। जी हाँ, आज की तारीख का moolank जिसके स्वामी हैं बुध। तो आज क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है बुध का moolank 1 से लेकर 9 तक के जातकों पर, वो हम आगे की रीडिंग में आज के एपिसोड में जानेंगे। लेकिन आप तो जानते ही हैं कि पिछले कुछ समय से मैं आपको हर हमारे एपिसोड के माध्यम से एक चक्र को समझाने की कोशिश कर रही हूं जो कि हमारे ही शरीर का एक मुख्य हिस्सा है, जो ना केवल हमारे शरीर को बाहरी तौर पर बल्कि ओवरऑल हमारी जिंदगी को इफेक्ट करता है। अभी तक दोस्तों हमने 6 चक्रों की बात कर ली है। आज के दिन जो छठा चक्र है हमारा, जो 6 चक्र की हम बात कर रहे हैं, तो यहां जो छठा चक्र है आज हम इस पे पहुंचे। इसे कहा जाता है थर्ड आई चक्रा।
थर्ड आई चक्रा या जिसे हम तीसरा नेत्र कहते हैं ना, त्रिनेत्र बोला जाता है। हमारे, हमने देखा है कि जितने भी गॉड गॉडेसेस की हम आराधना करते हैं उन सभी को यहाँ तीसरा चक्र बताया गया है। भगवान शिव की भी बात करें तो तीसरा नेत्र जो उनका बताया गया और कहा गया है कि जब ये तीसरा नेत्र खुल जाता है तो भूचाल आ जाता है। तो वास्तविकता में वो क्या है, मैं आपको उसको प्रॉपरली समझाना चाहूंगी कि जो तीसरा नेत्र है ये हम सभी के पास मौजूद होता है। आपने देखा होगा कि पुराने समय से, पुरातन समय से हम सभी को जब हमारे पूर्वज बात करते हैं, बड़े-बड़े संत महात्मा बात करते हैं, ध्यानी योगी बात करते हैं, तो हमेशा किन चीजों पर फोकस करने को कहा जाता है? ओमकार करने को फोकस कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ओम करने से इसका जो बीज मंत्र है वो है ओम। जब हम ओम का जाप करते हैं तो ओम के जाप से जो ध्वनि से जो संवेदना, जो वाइब्रेशन उत्पन्न होती है, वो वाइब्रेशन सीधे हमारे त्रिनेत्र को प्रभावित करती है। इसे अग्नेय चक्र भी कहा जाता है। इसका जो रंग होता है वो होता है वायलेट कलर, यानी कि बैंगनी रंग का होता है ये, ठीक है। इसकी दो पंखुड़ियां होती हैं, एक राइट और एक लेफ्ट में। और ये जो चक्र है, जब ये चक्र जागृत हो जाता है तो भूचाल आता है। कैसे आता है भूचाल? क्योंकि हम अपने जीवन की, हम अपने आसपास की सत्यता को, वास्तविकता को जान जाते हैं कि हम जिस दुनिया में जी रहे हैं, हम जिस चीजों को देख रहे हैं, ये तो पूरी तरह से मिथ्या है, ये तो भ्रम है, ये तो यहीं रह जाना है। और जो वास्तविकता में हमारे साथ आगे की यात्रा पर जाना है, अब यहाँ आगे की यात्रा से जो हमारा अर्थ है वो हमारी, हमारी आत्मा की आगे की यात्रा की हम बात कर रहे हैं। जन्मों जन्मों की जो हमारी यात्राएं हैं, आज तक न जाने कहा जाता है कि कितनी योनियों को पार करके हम यहाँ तक पहुंचे हैं इस मनुष्य योनि में। और इस मनुष्य योनि को पार करके हमें क्या करना होता है? एक साधारण मनुष्य से हम आदि मानव से मानव बने और अब मानव से महामानव बनने के मार्ग पर हम हैं। तो जो व्यक्ति अपने इस तीसरे नेत्र को जागृत कर लेता है तो क्या होता है, सारे भ्रम टूट जाते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं moolank एक के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 23 जून 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है moolank एक के लिए ईगल का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई भी डिसीजन एकदम से नहीं लेना है, बल्कि जो भी कुछ आप डिसीजन लें उसके लिए बहुत सोच समझ के और एक ब्रॉड माइंड रखकर अगर आप कोई भी निर्णय लें। अगर हम बात करते हैं कि आपके ऑफिस में अगर आपको कोई नया प्रोजेक्ट ज्वाइन करना है या कोई कार्य करना है, तो उसका जो आप एक बनाते हैं ना कि हमारे को ये रिजल्ट प्राप्त करना है, हमें ये लक्ष्य हासिल करना है, तो जो गोल आप बनाते हैं उसको बहुत बड़ा बनाएं, ब्रॉड सोचकर बनाएं, ऐसा आपको गाइड किया जा रहा है। क्योंकि आपके अंदर की जो कैपेबिलिटी है, वास्तविकता में जो आपका गुण है, वो आप भी नहीं समझ पा रहे अपनी प्रतिभा को, क्योंकि आपके आसपास का जो माहौल है वो आपकी एक्चुअल जो आपका टैलेंट है वो आपको समझने नहीं दे रहा है। तो आपको, लेकिन परमात्मा तो सब जानते हैं, तो वो आपको कह रहे हैं कि जो भी कोई आप काम करें पूरी शिद्दत के साथ करें और बहुत ब्रॉड माइंड रखते हुए एक बड़ा एक बड़ा गोल लेकर चलें, क्योंकि आपके अंदर वो कैपेबिलिटी है कि आप उसे पूरा कर सकते हैं। आइए जानते हैं moolank दो के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 23 जून 2023 के लिए। और moolank दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, वाइज वन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि हो सकता है आज के दिन आपके आसपास की परिस्थिति ऐसी जो आपको ठीक नहीं लग रही हो, आपको किसी के ऊपर क्रोध आ सकता है, आपको लग सकता है कि मैं कहाँ फंस गई, मैं कहाँ फंस गया, मुझे यहाँ से बाहर निकलना है। लेकिन परमात्मा आपको कह रहे हैं कि आपके पास्ट लाइफ कर्मा के अनुसार और इस लाइफ के मैनिफेस्टेशन कर्मा के अनुसार आज आप जिस भी परिस्थिति में हैं, आपको इसी परिस्थिति में होना सुनिश्चित था। ऐसे में अगर आप इस आज के इस परिस्थिति को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आप बहुत इजीली यहाँ ग्रो भी कर पाएंगे। और साथ ही साथ देखो, कोई भी परिस्थिति हमारे जीवन में तब तक रहती है और बार-बार तब तक रिपीट होती है जब तक कि हम उससे कोई सबक नहीं ले लेते हैं। तो आपको यही कहा जा रहा है कि अगर आप आज के दिन किसी भी तरीके से सेटिस्फाई नहीं है अपनी लाइफ से, अपने आसपास की परिस्थिति से, तो आपको एक्सेप्ट करना होगा कि यही होना लिखा था, यही होना सुनिश्चित है और अपने आप को आपको इसी के अनुसार ढालना है, इस परिस्थिति के अनुसार आपको ढालना है, इसमें से लेसन लेना है और आगे मूव ऑन कर जाना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं moolank तीन के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 23 जून 2023 के लिए। और moolank तीन के लिए हमको कहा जा रहा है, ऑरिकल का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन एक विशेष जानकारी आपको प्राप्त होने वाली है। आ, हो सकता है किसी व्यक्ति पर आप भरोसा करने वाले हैं और उस व्यक्ति के बारे में कोई जानकारी आपको प्राप्त हो जाए। हो सकता है कि आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हों और शुरू करने से पहले उसके बारे में कोई ऐसी इंपॉर्टेंट आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि आप थोड़ा सा समय उस चीज़ को और बेहतर बनाने में दें। तो कुल मिला के आज का जो दिन है, तुरंत तुरंत कोई निर्णय मत लीजिएगा, बल्कि आप सही समय का इंतजार कीजिए, थोड़ा रुक जाइए, ठहर जाइए और सही समय आने पर ही आपको आगे बढ़ना है उस पर्टिकुलर विषय या व्यक्ति के साथ। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं moolank चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज 23 जून 2023 के लिए। और moolank चार के लिए हमको कहा जा रहा है, हर्मिट का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन ना बहुत ज़्यादा आपकी हौच-पौच वाली लाइफ और कहीं ना कहीं अत्यधिक सोच विचार करने की वजह से बहुत ज़्यादा आप जो है ना थकान आपको महसूस हो रही है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल आप आज तक रहे हैं। तो आपको डिवाइन कह रहा है कि बस अब बहुत हुआ, आज खुद के ऊपर ध्यान दें, अपने आप को एक छोटा सा ब्रेक दें, अपने आप को एक छोटा सा वेकेशन दें, वो काम करें जो आपको पसंद है, अपना ध्यान रखें, अपना ख्याल रखें। आप अपने परिवार के साथ एक छोटे से वेकेशन पे जा सकते हैं, आप उन लोगों के साथ एक अच्छा समय बिता सकते हैं जो आपको वास्तविकता में प्रेम करते हैं। तो कुल मिला के आज के दिन को आपको बहुत खूबसूरती से लेना है, एक्सेप्ट करना है एक बहुत अच्छे लाइफ के लिए, आगे के लिए। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं moolank पांच के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 23 जून 2023 के लिए। आज की तारीख का जो जोड़ है वो भी है नंबर पांच और नंबर पांच की हम रीडिंग कर रहे हैं moolank की और हमें गाइड किया जा रहा है लेडी का कार्ड है। आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा है। एक महिला से आज आपको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलने वाला है, बहुत सम्मान और प्यार मिलने वाला है। आज के दिन आपको बहुत कुछ अच्छा प्राप्त होगा। जो कुछ आपने मेहनत की है आज उसका रिजल्ट प्राप्त करने का उसका दिन है। तो कुल मिला के आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको धन लाभ भी हो सकता है, गिफ्ट्स मिल सकते हैं, अवार्ड रिवॉर्ड मिल सकते हैं, आपको पहचान मिल सकती है आपके काम की। कुल मिला के आज के दिन को चेरिश कीजिए, लोगों के साथ एंजॉय कीजिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं moolank छह के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 23 जून 2023 के लिए। और moolank छह के लिए हमें कहा जा रहा है हाई प्रीस्ट का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, परमात्मा की ब्लेसिंग्स आपको मिली हुई हैं और कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है कि एक हाई प्रीस्ट यानी कि आपके गुरुदेव की भी कृपा जो है आज आपके साथ बनी हुई है। और आपको ये कहा जा रहा है कि आज के दिन आप जो भी करना चाहते हैं उसे आप क्रिएट कर सकते हैं। कहा जाता है ना कि हमारे विचार हमारी आगे की जिंदगी का निर्माण कर रहे हैं, तो ठीक वही चीज आज आपके साथ हो रही है कि आज आप जो भी कुछ इंटेंट करेंगे, जो भी आप आज के दिन गोल बनाएंगे, आप उसे जरूर अचीव कर पाएंगे, बशर्ते आप पॉजिटिवली सोच रहे हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं moolank सात के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 23 जून 2023 के लिए। और moolank सात के लिए हमें कहा जा रहा है पीस कीपर का कार्ड है। देखिए आज आपको एक चीज बहुत स्पष्ट रूप से कही जा रही है। कहते हैं ना भैंस के आगे बीन बजाना, वो वाली परिस्थिति आज आपके जीवन में आएगी। किसी को कुछ समझाने की जरूरत नहीं है आपको। आप जिसको जो समझाएंगे वो भैंस के आगे बीन बजाने वाली बात ही होगी। आज के दिन कुछ आपके आसपास की परिस्थिति इस तरह की की है कि आप अच्छी बात भी कहेंगे ना तो किसी को बुरी लग सकती है या समझ में नहीं आए, ऐसा हो सकता है। तो बिल्कुल भी बहस नहीं करनी है। अपने आप को सही साबित करने की कोशिश मत कीजिए। वक्त अपने आप आपका जवाब दे देगा। भगवान पर विश्वास रखिए। आइए जानते हैं moolank आठ के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 23 जून 2023 के लिए। और moolank आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है डायरेक्शन गार्डन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन बहुत सारी एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज आपके समक्ष आएंगी। आपको लगेगा ये भी कर लूं, ये भी कर लूं, सारी चीजें कर लूं, मेरे लिए सब अच्छा रहने वाला है। तो इस तरह की परिस्थिति आज आपके साथ आ सकती है, हो सकती है।
तो आपको क्या कहा जा रहा है? आपको कहा जा रहा है कि कंफ्यूज ना हो, कंफ्यूज नहीं होना है और बहुत सारी चीज़ों को ना एक साथ हाथ में नहीं लेना है। कहते हैं ना, दोनों हाथ में लड्डू ले लेंगे तो फिर कैसे आगे काम करेंगे और आगे की महत्वपूर्ण चीज़ें कैसे लेंगे, लड्डुओं में उलझ जाएंगे। तो ऐसा आपको नहीं करना है। आपको आज ये देखना है कि कौन सी चीज़ें आपके लिए करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपके करियर के लिए। और जो भी आपके इर्द गिर्द आपके दोस्त, कोई ऐसा काम या कोई भी ऐसी परिस्थिति जो आपके लिए ठीक नहीं है, आपको नहीं लग रहा कि आपके भविष्य के लिए ठीक है, आपको यहीं पर ड्रॉप कर देना चाहिए। उसके साथ बिल्कुल भी आगे आपको नहीं बढ़ना चाहिए। एक सही डायरेक्शन आज के दिन आपको लेना है और परमात्मा इसमें आपकी सहायता अवश्य करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं moolank 9 के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 23 जून 2023 के लिए। और moolank 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है, स्टार एंसेस्टर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको यूनिवर्स के अदर रेलम से भी बहुत अच्छी ब्लेसिंग्स मिलने वाली है। आपके अपने एंसेस्टर्स, आपके अपने पूर्वज जब इस दुनिया में नहीं है लेकिन एज अ स्पिरिट गाइड आपकी सहायता कर रहे हैं, आपकी हेल्प कर रहे हैं। आज उनकी पूरी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। आज आप कोई भी ऐसा कार्य करें जो कि वास्तविकता में आपके पूर्वज किया करते थे या आपके परिवार में विशेष तौर पर समाज के लिए, लोगों के लिए, जन कल्याण के लिए करना अभी तक होता आया है, तो ऐसा कोई भी कार्य अवश्य करें। देखिए, moolank 9 के जो जातक होते हैं उनको विशेष तौर पर अच्छे कार्यों के लिए प्रोत्साहित करने के लिए ही पूरी तरह से जो यूनिवर्स है वो पूरी ब्लेसिंग्स देता है, क्योंकि आपकी नॉलेज बहुत अच्छी होती है कई चीज़ों के मामले में, लेकिन आपको समटाइम्स उस नॉलेज को राइट डायरेक्शन में ले जाने के लिए अपने एंसेस्टर्स के साथ कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। सामाजिक रूप से लोगों की सहायता करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी एनर्जी जो है वो स्टक हो जाती हैं। इस।